हेलो फ्रेंज वेलकम टो मैं चैनल मंधनि स्मार्ट क्लास आज संभिधान के बहुत इंपार्टन प्रस्ण करने वाले हैं तो क्या कह रहा है पहला कुशन भारती संभिधान में कस्मीर को बिसेश राज का दर्जा देने का प्राय है क्या है संसत को कानून बनाने का अधिकार नहीं है कसी मेरका अलग संभिधान हां माड़ा औप्सन जो है बी सही हो जायएगा सरी कि जह कशने का अलग संभिधान है इसका विच्यास राज से इसका अभिप्राय है तो siento का अलग संभिधान क्या था यह धारा trust क्या буर्य। आज थोड़ा सा डिस्कॉष कर लेते हैं कि ये काश मEer का मुद्दा क्या था तो ब्रीटिस जब यहां से गए तो वो जो है कहके गए थे कि भारत में चाहो तो अलग से एकदेस बना सकते हो पाकिस्तान जैसा या फिर कोई भी, कोई भी जो है स्टेट भारत में या पाकिस्तान में किसी लिए जो था की वो किसी में समलित नहीं हुए और क्या हुआ कि पाकिस्तान जो था 17 पास गयED ले पंडित मेर्यू ने कहा कि आप पहले हस्ताक्षर करिये प्हारत मर प्हारत हो ये तभी आपको रच्ष किया जाएगा कास्मिर को बचाया तो उन्होंने एक सर्थ पहस्ताक्षर किया वो सर्थ यह थी कि सिर्फ तीन ही मामलों में उन्होंने भारत में समलित होने का होने का मतलब निश्य किया कौन-कौन सा था वो वो था विदेशी मामला था और रच्छास से समंदित था और संचार मामले में था यह तीन मामलों में सिर्फ उन्होंने भारत में समलित हुए बाकी जो है complete नहीं हुए इसलिए जो था कस्मीर का अलग ही मुद्दा था जैसा कि अमेरिका में स्टेट का अलग नागरिकता होता है देश का अलग नागरिकता होता है उसी तरीके से कस्मीर में भी था कस्मीर का अलग नागरिकता था और देश का अलग नागरिकता होता था जैसे अमेरिका में दो जंडे होते हैं स्टेट का अलग और देश का अलग उसी तरीके से कस्मीर क का अलग सम्मिधान ठीक है तो अभी जो है इसको 31 अक्टूबर 2019 को हटा दिया गया धारा 3070 और कंप्लीटली भारत में सामिल कर दिया गया जो कि अब यह स्टेट नहीं इसका टू पार्ट करके केंदर सासित परदेश यूनियन ट्रेटली बना दिया गया है लद्दाख और जमौ और कस्मीर राज की विधान परशद के कितने सभा दौरा चुनने जाते हैं तो इसको हम ध्यान रखेंगे जो हमारे विधान परशद होता है जिस तरीके से सेंटर में लोग सभा होता है उसी तरीके से स्टेट में विधान सभा होता है जिस तरीके से सेंटर में राज सभा होती है उसी तरीके से हमारा स्टेट लेबल पे विधान परशद होता है तो जो कहा जा रहा है कि राज की विधान परशद के कितनी सदस विधान सभाद्वारा चुने जाते हैं तो विधान सभाद्वारा जो है वो एक बटे तीन विधान सभाद्वारा चुने जाते हैं कि विधान परशद कितने सदस्य विधान सभादवरा चुने जाते हैं तो यह हो जाएगा एक बटे तीन एक बटे तीन जो है विधान सभादवरा और एक बटे तीन ही क्या एक बटे तीन ही चुना जाता है इस्थानी सवसासन दवरा और एक बटे बारा जो है एक बटे बार एक बटे बारा जो चुने जाते हैं सारी ये एक है ये एक है एक बटे बारा जो सदस्य होते हैं वो चुने जाते हैं मादिमी किया उच्छे सिच्छन वर्ग के सिच्छकों द्वारा जो तीन वर्स तक कारिवत हो चुके हूं और एक बटे बारा उनके द्वारा चुना जाता जो graduate हो चुके हो और तीन साल पहले हो चुके हो उनके द्वारा चुना जाता है यह जो है विधान परशत का इसका गठन के बारे में हम बता रहे हैं आप लोगों को कि विधान सभा का गठन कैसे किया जाता है पांच बटे छे सदस्यों का जो है पांच बटे छे सदस्य जो होते हैं वो चुने जाते हैं और जो बच रहे हैं बचेगा कितना एक बटे छे एक बटे छे जो बच रहा है यह राजपाल द्वारा मनोनित किये जाते हैं तो इसको अगर हम अध करेंगे तो 5 बाटे 6 हो जाएगा तो इसमें से हम इतना हमें पता होगा तो हम तुनत पता कर लेंगे कि विधांसभा द्वारह कितने चुने जाते हैं एक बटे तीन द्वारा एक बटे तीन विधान सबा द्वारा और एक बटे तीन इस्थानी सवसासन द्वारा और एक बटे बारा सिच्छको द्वारा जो तीन वर्ष तक कारे रत हों और एक बटे बारा उन ग्रेजुएट लोगों का जो तीन वर्ष पहले ग्रेजुएट हो जा सकता है किसी राज की विधान सभा को निम्न के दौरा समाप्त गठित किया जा सकता है कहने का मतलब यह है कि इन सब को हम पढ़ें और समझें कि कि किसके मतलब एसा क्या प्रोधान है जिससे सम्विधान का गठन होता है या फिर सम्विधान का सौरी कह रहें बिधान परशत का गठन होता है कैसे और कैसे इसको हटाया जाता है हाला कि जो हमारा बिधान परशत होता है वो सभी राज्यों में नहीं है बिधान परशत जो है सभी राज्यों में नहीं है इसलिए जो है बिधान परशत जो है सभी राज्यों में नहीं है कौन-कौन से राज्यों में है उत्तर परदेश बिहार महराश तेलंगाना आंधर पर तो जो विधान परशद जो है विधान परशद वो कह रहा है किसके दोरा गठित या समाप्त की जाती है सबके पास नहीं होती है ठीक है ये जो है इसको जो है अगर कोई भी राज इसको विधान परशद को बनाना चाहे तो कैसे बनाती है विधान परशद को वो जो है विधा आ जाता है और इसी तरीके से हटाया भी जाता है तो इसमें से कौन सा होगा राश्पति द्वारा यह तो नहीं हो सकता है सेकेंड भी नहीं होगा और तीसरा भी नहीं होगा option number D संबंधित राज्य की बिधान सवाद्वA इस संद्र में प्रस्ता वीत प्रस्ता वीत प्रस्ता पारित करने पर संससद्वारा हुआज目前 प्रस्ता भी जाता है और उसे बनाया जा सकता है के विद्धान सभा में किसी दल के निरवाचिस सदस्यता के डल बदल पर निम्लिकित में से किसरे पर्तिबंद लगाया है तो चाहा है दा समय तो जो दल बद dipping के अधार पर होता है दल बदल तो यह हमारा बानुवा संसोधन 1950 में हुआ था ठीक है इसके ताहद जो है दल बदल के अधार पर वो परतिबंद लगाया गया है तो जो दल बदल का वैसे तो सदस्यों का योगता जो किसके दोरा किया जाता है निर्वाचन आयोग के तहद रा दल बदल के अधार पर कोई सदसी योग्य है या नहीं है इसका निस्चे जो है लोगसभा में अध्यश करेंगे लोगसभा अध्यश और राजसभा में राजसभा अध्यश करते हैं सभापती करते हैं राज सभा में सभापती होते हैं भारत के किस राज में सौरपर्थम महिला मुख्यमंत्री हुई थी तो कहां पे हुई थी उत्तर पर्देश में कौन थी सुचेता करपलानी पहली महिला ठीक है राज जी विधान परशत का कितना भाग राज जी पाल साहित्य कला विज्ञान सहकारी अंदोलन एवं समाजिक सेवा से जुड़े व्यक्तियूं का नाम निर्देश्ट करता है अभी हमें आप लोगे को हम बताये थे कि जो पांच बटे छे है पांच बटे छे विधान परशत का 5 बटे छे यो तो निर्वाचन किया जाता है लेकिन जो एक बटा छे होता है वो मनोनित किया जाता है और वो ऐसे नहीं मनोनित किये जाते हैं उनकी योगिता होती है कैसी कैसी कि साहित तिकला विज्ञान समाज सेवा सहकारता अंदोलन समाज सेवा इन में विशेश उने ज्ञान हो तभी जाके जो है वो चुने जाते हैं कि राज़िपाल द्वारा मनोनीत किए जाते हैं ठीक है उनका इरेक्षण नहीं होता है आपसर नंबर कौन सा होगा इस में से हमारा क्या का जा रहा है कि मनोनीत किए जाते हैं तो क्या होगा एक बटे छे समानेता राश्टपती राजिपाल की न्युक्ति करने से पूरो मुख मंतरी से सलाह करता है ये क्या है मतलब जब भी राश्टपती जो होते हैं वो राजिपाल की न्युक्ति करते समय मुख्य मंत्री से सला लेते हैं तो यह क्या है यह एक प्रंपरा चलती आ रही है ठीक है यह प्रंपरा का मामला है राज़िपाल निम्न में से किसकी नियुक्ति नहीं कर सकता ये राज़िपर ही सारे होते हैं राज़िके नियाले के नयाधीस, मुख्यमंत्री राज़ि लोकसिवा आयो का अध्याश, राज़िका महाधिव्यक्ता जो राजिपाल हैं इनका भी नियुक्ति करते हैं इनका भी करते हैं लेकिन जो हमारे सुप्रीम कोट के नयाधीस हैं या फिर उच्च नयाले के नयाधीस हैं ये राश्टपति करते हैं इसलिए इसमें ये हमारा आंसर जो होगा ये नहीं होगा answer number 1 उच्छ न्याले के नयाधिस इसकी नियुकती नहीं कर सकते हैं राश्टपती करते हैं राजपाल दौरा जारी अध्यादेश का किसके दौरा अनुमोदन होना चाहिए किसके दौरा अनुमोदन होना चाहिए राजविधान मंडल दौरा राज विधार मंडल दो रहा है जिस तरीके से सेंटर पर अध्यादेश जारी होता है उसी तरीके से राज पर भी अध्यादेश जारी होता है सेंटर पर कैसे अध्यादेश जारी होता है जब लोग सभा और राज सभा दोनों ही सदन सत्र में ना हो या फिर एक भी एक ही सत्र में नहीं है एक सदन सतर में है तब भी जो है तब भी जो राश्ट्रपती को है वो विश्वास हो जाए कि हमारा जो इस परजेंट टाइम में जो है कानून बनाना बहुत आवश्यक है तो वो अध्यादेश जारी करके बना सकते हैं इसी तरीके से हमारे राजी पर भी होता है लेकिन ये प्रामर्स लेना पड़ता है जैसे जो हमारे सेंट्रल लेबल पर है चाहें इस्टेट लेबल पर ही मालने ये ऐसा नहीं कि वो जो राश्पती है या फिर राजपल है तो अध्यादेश जारी करी देंगे इनसे दिद करते हैं तब तो वो लाव होगा अन्यथा छे सप्ताबाद समाप्त हो जाएगा जम्मू वा कस्मीर राज का संभिधान बनाया है किसने बनाया है उसी संभिधान सभाने जिसने भारत का संभिधान बनाया है संसर द्वरा इस्थापीत संभिधान सभाने राज द्वर सभाने तो उसी के दोरा बनाए गया था राजियों में मंत्रियों को निम्न में से किसके दोरा निर्धारित बेतन प्राप्त होते हैं मतलब कह रहा है कि कि इनके दौरा मतलब निर्धारीत बेतन मिलता है तो राजी विधाल मंडल दौरा निर्धारीत बेतन प्राथ होते हैं राज में मंत्री परशद उत्तरदाई होती है राजी विधाल मंडल के दोनों सदनों के प्रती कहने का मतलब है option ये question ये है कि राज में मंत्री परशद उत्तरदाई होती है किसके प्रति उत्तरदाई होती है जैसे लोग सभा जो है लोगसभा जो है मंत्री परशद जो है इस सेंटरल लेवल की हम बात कर रहे हैं वो लोगसभा के प्रति उत्तरदाई होती है वो लोगसभा कोई भी प्रशन पुछती है तो उन्हें संतुष्ट कुणवाक उत्तर देना ही पड़ता है अन्य था वो अभिश्वास प्रस्ता प सभवाबनों के प्रति या सलसद के प्रति लोगसभा के प्रति सफेंगे कि लोग जो हमारा सिंटरल लेवल का कानून है और जो इस्टेट लेवल का कानून है काफी सिमिलर्टी है अगर हम अच्छे से पढ़ लें तो मतलब अंतर तो है ही अभी हम आपको कुछ कोशन में अंतर भी बताएंगे लेकिन काफी ज्यादा सिमिलर्टी है तो उसमें लोग सभा के प्रती इसमें विधान सभा के प्रती जैसा कि मैंने बताया था लोग सभा जैसा होता है वैसे विधान सभा होता है वैसे विधान परश्यद होता है जैसे संटर में राष्ट पती होते हैं वैसे राज जिपाल होते हैं रिश्टेट में जैसे प्रधान मंत्री होते हैं स्टेट में मुख्यमंत्री होते हैं सामन्नी कानून के अधिनियम के संदर्म में राजी विधान परशद क्या कह रहा है कि सामन्नी कानून अधिनियम के संबंध में राजी विधान परशद विधान परशद जो है को विध्यक से सहायता होना पड़ेगा कुछ option गडवड है ठीक है अधिकतं चार महा की देरी कर सकती है option गडवड है लेकिन जो इसमें सही आंसर है वो बिल्कुल सही है अधिकतं चार महिने की लेट कर सकती है जो हमारे हाँ विधान परिशद है जैसे हमारे हाँ जितना भी महतपूर कानून है कहने को तो लोक सभा कर बिदधान सबा को नीमने सदन का गया है और राज्य सभा और परिशद olması को अथे सदन का गया है लेकिन जो हमारा महतपूर कानून है महतपूर जो कानून बनाये जाते हैं वह लोग सभा में ही पेस्ट किये जाते हैं लोगसब्सभा दोारा ही बनाए 진ो वैसे बिदान सभ इसको कि कैसे चाल महिने की देरी करती है क्या प्रोसेस होती है कि इनको चाल महिने लग जाते हैं चाल महिने की लेट करवा देती है तो जब भी विधान सभा में जो प्रस्ताव है कोई भी विधे हैं पारित करने के बाद उसे विधान परशद में बेजा जाता है अगर विध स narciss workshops इसकी मरजी होगी तो वो नहीं भी करेगी और फिर से वह बिद्ये ब्यजद में भिएज देगी उसी रूप में या फिर संसोधन भी कर सकती ये हैं और इसके बाद भी उगีड हमें तक जो है अपने पास रखती हैं बिधान परशद और नहीं बेशती है तो एक महिना बाद पारित्मान लिया जता है जाने कि जो कानून है वो विधान सभाही बनाती है यह है कि बिधान परशद इस तरीके से चार महिने की देरी कर सकती है भारती संविधान में किया ग्या संशोदन जम्मु कस्मीर पर विस्तारित होता है तो राश्पति के अनुच्छे 370 के अंत्रगत आधेश द्वारा कि इसके तहत उसको विशेश दर्जाव मिला गया था उसके कानून नहीं गये थे राज्यों को प्रदत साहता अनुदान है क्या है पिछड़े राज्यों के प्रती अनुग्रह प्रदर्शित करने के लिए प्रदान किये जाते हैं केंद्र आयोजी तो यह जिनाओं के लिए होते हैं राजस्व लेखे के घाटे को पूरा करने के लिए प्रदान किये जाते हैं जिससे राज हितकारी कारे कर सके बिल्कुल सही कहा है option number C हमारा सही हो जाएगा निमलिखित राज्यों में से किस राज्य में बिधान परश्यत नहीं है तो अभी अभी हम बताये थे कितने श्टेट में है छे UP, बिहार और कौन सा है UP, बिहार, महराष्ट, तलंगाना, आंध्रपरदेश, करनाटा की ये छे राजे हैं जहांपे बिधान परश्यत हैं तो इसमें से हम पता कर सकते हैं कौन सा नहीं है पश्यम बंगल का मैंने नाम नहीं लिया तो यहीं नहीं है जितना नाम लिया था मैंने उसी में से बिधान परश्यत हैं इसमें नहीं है तो पश्यम बंगाल में नहीं है भारत में ये क्या लिखा है दूई शदन होना चाहिए था भारत में दूई शदन वाले कुल कितने राज्य हैं तो 6 हैं कौल कितने हैं 6 हैं पहले कितने थे 7 थे अब कितने हो गए 6 भारत में विधाई परशत की रशना सरपर्थम किस अधनियम के तहत किया गया है तो ये जो है 1903 के अधनियम के तहत किया गया है सब विधान के अनुशार किसी राज्य की विधान परशत की सदस संख्या उस राज्य की विधान सभा के सदस संख्या के एक तीहाई से अधिक नहीं होनी चाहिए अता विधान परशद के नियुंतम संख्या कितनी होनी चाहिए तो कितनी होनी चाहिए इसमें लोगसभा राजसभा में तो बहुत अच्छे से फिक्स कर दिया गया कि अधिक्तम 552 होगा लोगसभा में राजसभा में 250 होगा वास्तविक कुछ और ही है ठीक है वास्तित्विक जो है लोकसभा में पांसो पांसो पेतालिस है ठीक है और जो राजसभा है राजसभा में हैं 245 तो लोकसभा की यह साथ साथ सीटे कहां चली जाती है यह वही proven है यह जैसे हम जम्मू क कस्मीर के में बात करें तो ये वाला जो रीजन है ये वाला रीजन ये हमारा पियोके में पढ़ जाता है पाक अकुपाइट कश्मीर पियोके में पढ़ जाता है तो ये पाक में पढ़ जाता है इसलिए जो है हम इसे अपना अंग मानते हैं ठीक है ऐसा मानते है कि फ्यूचर में हम इसे अपना लें इसलिए हम इसको ध्यान में रखते हुए बनाए हैं और जो है इसा सीटे इधर ही पड़ जाती हैं इसलिए मारा वास्तविक जो सीटे हैं वह 542 है इसी तरीके से यहां पर अब हम यह तो सेंट्रल लेवल की बात की है कि लोग सभा में इतने होते हैं तो इसमें कितने होते हैं बिधान सभा में बिधान सभा में कहा गया है कि बिधान सभा सभी राज्यों में होती है तो ऐसा कहा गया है कि कोई राज बहुत छोटा है कोई राज बहुत बढ़ा है तो कहा गया है कि जादा से जादा 500 हो सकते हैं और कम से कम 60 लेकिन अपवाद भी है इसके क्योंकि अभ शवाद के रूप में हैं लेकिन हम याद रखेंगे क्या कहा जा रहा है कि यह तो रहा बिधान सभा की तो बिधान परस्षत का क्या होता है बिधान परश्षत को कहा जाता है ज़्यादा से ऻजिप एक तीієं कर सकते हुए किसकी बिधान सभा की जितनी भी सदस्य हैं उसका एक तियाई लेकिन कम से कम 40 सीटे होनी चाहिए कम से कम 40 सीटे होनी चाहिए यही कोशन कह रहा है कि जो है अधिकतम सीटे तो है एक तियाई है ही लेकिन कम से कम जो है कितनी होनी चाहिए 40 सीटे बिधान परशद के सदसे निर्वाचित होते हैं कितने साल के लिए जैसा कि लोग सभा में राज सभा में छे वर्ष के लिए होता है उसी तरीके से बिधान परशद में भी छे साल का होता है जबाएं च्राइ सभा में बिंदान परशद होता है इसको शित हर दो साल बाद वर्ष करकिते हैं इसके जगह पे हर दूसरे साल बाद उतने ही सदसे निर्वाचित कर लिये जाते हैं इस तरीके से वो बना रहता है और प्रतेख सदसे छे वर्ज का अपना कारिकाल ग्रहन करते हैं तो इस तरीके से जो कह रहा है कि बिधान परशद के सदसे निर्वाचित होते हैं कितने साल के लिए जैसे राजी सभा का होता है वैसे ये भी होते हैं हाला कि बिधान सभा को बिधान परशद को समाप्त किया जा सकता है लेकिन बिगटित नहीं किया जा सकता बरतमान समय में दूशाद नात्मग विधान मंडल है बिहार में महराष्ट और जम्मु कस्मीर में उत्तर परदेश और करनाटक में उपरोक्त सभी में अगर हम इसको हटा देए जो कि पहले का कोशन है इसलिए दे दिया गया है तो हमारा एंसर हो जाएगा उपियोक्त सभी यदि सरकार राजसभा में प्राजित हो जाए तो क्या होता है क्या होगा परदान मंतरी अपना त्याग पतर दे देता है संसद भंग हो जाती है राश्पती सासन लाग हो जाता है नहीं इन में से कुछ भी ऐसा नहीं होता है ठीक है राजसभा का पदेन सभापती होते हैं बहुत इंपर्टेंट है आर्टिकल 64 कहता है कि जो उपराष्टपती होंगे जो उपराष्टपती होंगे वही राजसभा का पदेन सभापती होंगे यानि कि सभापती जो होते हैं व 64 के ताथ यह कहा गया है कि जो उपराष्टपती है वो राजसभा का पदे सभापती होगा तो option क्या हो जाएगा B, C, ठीक है, भारत का उपराष्ट पती, लेकिन यहाँ पर जानने वाली बात यह है, कि जो उपराष्ट पती है, हम इनको उपराष्ट पती को सभापती को पद से नहीं अटा सकते हैं, कहने का मतलब है, अगर सभापती को मुझे अटाना हो, तो सबसे पहले उपराष्ट पत पड़ता है है एक ही आद्व्यक्ति लेकिन पद भी अलग-अलग है इसलिए हम क्योंकि जब तक उप्राष्ट्पति रहेगा तब तक 64 कह रहा है कि वो जो है सभापति होंगे इसलिए जो प्रस्ताव होता है वो उप्राष्ट्पति पर पेस किया जाता है तो यह जो है अपन अध्यश जो है अपना त्याग पत्र उपाध्यश को देते हैं और उपाध्यश अध्यश को देते हैं इसी तरीके से जो उप्सभापति होते हैं वो सभापति को देते हैं लेकिन जो सभापति होते हैं वो उप्सभापति को नहीं देते हैं क्योंकि जो सभापति होते हैं अब ही हम लोगों ने पढ़ा है कि जो उप सभापती होते हैं, जो सभापती होते हैं, जो सभापती हैं, वो उप राश्पती हैं, और उप राश्पती अपना त्याग पत्र राश्पती को देते हैं. आवित्तिय विधेकों को राज सभा कितने दिन तक रोक सकती है आवित्तिय लगा दिया है वित्ती नहीं कहा है तो ये छे महिने तक रो सकती है छे महिने से अधिक नहीं और जो वित्तिय होता है वो 14 दिन जो हमारा वित्तिय होता है जो धन विधेक होता है वो लोग सभा में कि नहीं पहसे किया सकता है एक सिर्फ सभा में पहसे किया जाता है और सब्झ कोई बात इसको पारितमान लिया जाता है यह तो बित्त्य विद्रयक के लिए के लिए कोई धन विद्रयक को राज-byadai को राज-yaktär सभा 14 दिन पर में कर रहा है अब बित्त्य विद्रयक मतल्ब सधार्न विद्रैक तो नाँ परीद्धिया राजे Свस्माभा में कम है इसलिए मत के द्वारा ही हमारे हैं होता है और जो पछ नूंढम हमारे विध्यै बनता है वह लोकसभा के ही पच्छ में जता है इसलिए वह ज़ादा ज्यादा 6 महहीं यह रोख सकती है तो यह भी आपको समझ में आया होगा जो बित्तिय विद्यक है धन विद्यक है वो जो 14 दिन तक रोख सकती है यहां फिर्ण समझने वाली यह बात है कि जो हमारा धन विद्यक है जो धन विद्यक है धन विद्यक वो तो बित्विध्यक है वो क्या है बित्विध्यक है बित्विध्यक है लेकिन बहुत से ऐसे भी बित्विध्यक है जो धन्विध्यक नहीं है इस फिगर के माद्यम से हम समझ सकते हैं सारे धन्विध्यक तो बित्विध्यक है लेकिन सभी बित्विध्यक जो है धन्विध् भारत में कौन सी संसदी समीती का प्राय परसिध विपच्छी नेता प्रमुख बनाया जाता है ये होगा पब्लिक एकाउंट कमेटी के तहर तो फ्रेंस अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगते हों नेक्स्ट कोशन अगले वीडियो में कांटिन्यू करेंगे तो इसको लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और आपको किस तरीके से पढ़ना है हमें कमेट में बताएं